ये कह रहे हैं three numbers are in the ratio three is to two is to five, यानी कि हम मान लेते हैं कि वो नंबर है थ्री एक्स, टू एक्स और five x. Okay, and the sum of their squares, इनके स्क्वायर्स का जो सम होगा ना वो हो रहा है 1862। इनका जो स्क्वायर है वो क्या होगा, थ्री एक्स का स्क्वायर, टू एक्स का स्क्वायर और फाइव एक्स का स्क्वायर। चलिए निकालते हैं, थ्री का स्क्वायर नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, इसका क्या होगा फोर एक्स स्क्वायर और ये हो गया ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर, है ना। तो ये कह रहे हैं कि नाइन एक्स स्क्वायर में जब आप फोर एक्स स्क्वायर को और उसमें जब आप ट्वेंटी फाइव एक्स स्क्वायर को जोड़ते हैं ना तो कितना आता है, वो आता है 1862। मैं रिपीट कर देती हूँ कि इन्होंने तीन नंबर का रेशियो दिया था, हमने वो नंबर मान लिया थ्री एक्स, टू एक्स और फाइव एक्स, और उनका स्क्वायर जो है वो कह रहे हैं इसके इक्वल आ रहा है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। नाइन एंड फोर कितना होता है, थर्टीन, थर्टीन प्लस ट्वेंटी फाइव कितना हो गया <coughs> thirty eight, thirty eight x square equal to eighteen sixty two. X square को हम यहीं पे छोड़ देंगे, एटीन सिक्सटी टू, अ, के पास हम ये इसको ले आएंगे, थर्टी एट यहाँ मल्टीपल में, यहाँ आ जाएगा डिवाइड में, टू से करते हैं तो आएगा नाइनटीन और टू से करेंगे तो ये आएगा टू नाइन ज़ा एटीन, टू थ्री ज़ा सिक्स एंड टू वन ज़ा टू। ठीक है, अब नाइनटीन से अगर आप इसे करोगे तो कितना आता है, ये आता है नाइनटीन फोर ज़ा सेवेंटी सिक्स, ये हो गया सेवनटीन, नाइन ज़ा वन सेवेंटी वन, यानी कि कितना आया फोर्टी नाइन। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू अगर फोर्टी नाइन है तो एक्स इक्वल टू कितना होगा रूट फोर्टी नाइन, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया सेवन का स्क्वायर, स्क्वायर से ये कट गया, यानी एक्स इक्वल टू कितना आया सेवन। तो अगर एक्स की वैल्यू आपकी सेवन आई है, इन्होंने पूछा है कि सबसे छोटा नंबर क्या होगा, तो देखिए सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा इन तीनों में से, ये वाला, यानी कि टू एक्स होगा सबसे छोटा, यही इसको हमने टू एक्स माना था ना, तो टू इंटू एक्स की वैल्यू कितनी आई है सेवन, यानी कि वो नंबर क्या है, वो नंबर है फोर्टीन।